नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। आइए सुनते हैं शुक्लवाणी का भाग 3। आज हम इसका थर्ड पार्ट में देखिए आदिकाल का जो अपभ्रंश काव्य है, जो प्रकरण 2 रहेगा, इसको करने जा रहे हैं। यहाँ पर पहली लाइन लिखते हैं कि जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। पहली ही लाइन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये क्या कहते हैं कि जो आपकी प्राकृत रही, जब वो बोलचाल की भाषा नहीं रही तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। और पहले जैसे गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही पीछे दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या लोक प्रचलित काव्य भाषा का बोध होने लगा। तो ये बात हमने पिछले वाले प्रकरण में भी पढ़ ली थी कि वहां पर इन्होंने बताया कि जो गाहा या गाथा है वो प्राकृत का बोध कराती है और दोहा या दूहा ये अपभ्रंश का बोध कराती है, क्योंकि ये दोनों ही अपनी अपनी भाषाओं के मुख्य छंद रहे हैं। दूसरा जो यहाँ पर कथन है देखिए, प्राकृत से बिगड़कर जो रूप बोलचाल की भाषा ने ग्रहण किया वह भी आगे चलकर कुछ पुराना पड़ गया और काव्य रचना के लिए रूढ़ हो गया। अपभ्रंश नाम उसी समय से चला। तो जब प्राकृत थोड़ी सी विकृत हुई, बोलचाल की भाषा ने उस विकृत रूप ने ग्रहण किया, उसी विकृत रूप को ही आगे क्या कह रहे हैं, काव्य रचना के लिए जब रूढ़ किया गया तो वही अपभ्रंश नाम उस समय चला। नेक्स्ट है, जब तक भाषा बोलचाल में थी तब तक वह भाषा या देशी भाषा ही कहलाती रही। जब वह भी साहित्य की भाषा हो गई तब उसके लिए अपभ्रंश शब्द का व्यवहार होने लगा। यहां पर प्रश्न अब यह बन सकता है कि अपभ्रंश शब्द जो है वो किस भाषा के लिए कहा जाता है। जब भाषा जो है उस वक्त साहित्य के लिए प्रयुक्त हो गई, वही आपकी क्या रही, अपभ्रंश रही, जबकि बोलचाल की भाषा के लिए देशी भाषा शब्द ही रहा। भरत मुनि, जिनका समय विक्रम की तीसरी शताब्दी रहा, उन्होंने अपभ्रंश नाम न देकर लोकभाषा को देशभाषा ही कहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप याद रख सकते हैं। भरत मुनि ने हालांकि अपनी नाट्यशास्त्र में इसको विभ्रष्ट भी कहा था, लेकिन यहां पर आप देखेंगे इसको देशभाषा भी इन्होंने कहा है। वररुचि के प्राकृत प्रकाश में भी अपभ्रंश का उल्लेख नहीं है। तो जो वररुचि ने प्राकृत प्रकाश नाम से अपना व्याकरण ग्रंथ लिखा था उसमें अपभ्रंश का उल्लेख नहीं मिलता।
अपभ्रंश नाम पहले पहल बल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन विक्रमी संवत 650 के पहले जो विद्यमान थे उनको संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये कथन कि अपभ्रंश नाम पहले पहल बल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, किसने माना? तो इसका आंसर हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इसका समय क्या रहेगा? 650 विक्रमी संवत से पहले, एग्जैक्टली अगर हम देखें पाँच सौ तिरानवे ईस्वी से पूर्व। अगला जो कथन है देखिए, भामह, जिनका समय विक्रम की सातवीं शताब्दी रहा, इन्होंने तीन अपभ्रंशों का उल्लेख किया है, ये भी इन्होंने कहा है। फिर उसके बाद आता है संवत 990 में देवसेन नामक एक जैन ग्रंथकार हुए हैं, उन्होंने भी श्रावकाचार नाम की पुस्तक दोहों में बनाई थी, जिसकी भाषा अपभ्रंश का अधिक प्रचलित रूप लिए हुए है। तो यहाँ पर जो देवसेन नामक एक जैन ग्रंथकार रहे जिन्होंने श्रावकाचार लिखा, देखिए हालांकि कॉमन सा प्रश्न है, जो छोटे मोटे एग्जाम रहेंगे उनके लिए ये बन सकता है कि जो श्रावकाचार था वो किसने लिखा और कब लिखा था, 990 यानी कि 933 ईस्वी में। इसके अलावा यहाँ पर अगला जो कथन है देखिए, बौद्ध धर्म के विकृत रूप होकर, बौद्ध धर्म विकृत रूप होकर, बौद्ध धर्म विकृत होकर वज्रयान संप्रदाय के रूप में देश के पूर्वी भागों में बहुत दिनों से चला आ रहा था। इन बौद्ध तांत्रिकों के बीच वामाचार अपनी चरम सीमा को पहुंचा। तो यहां पर जो सीधा सा बात ये बता रहे हैं कि जो बौद्ध सिद्ध रहे हैं, बौद्ध रहे, वो क्या रहे, आपके तांत्रिक रहे, और जिनमें वामाचार जो अपनी चरम पर पहुंचा था, जो खासकर सिद्ध रहे हैं, जो वज्रयान संप्रदाय के रूप में निकला। वज्रयान शाखा में जो योगी सिद्ध नाम से प्रसिद्ध हुए, वे अपने मत का संस्कार जनता पर भी डालना चाहते थे। इससे वे संस्कृत रचनाओं के अतिरिक्त अपनी वाणी अपभ्रंश मिश्रित देश भाषा या काव्य भाषा में भी बराबर सुनाते रहे। और यहीं से हम देखते हैं कि जो आपके वज्रयानी सिद्ध रहे, यानी कि जो आपके नाथपंथ ये सिद्ध साहित्य रहा, जो वज्रयान शाखा से, बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा से निकले थे, इनकी जो भाषा रही वो अपभ्रंश मिश्रित देश भाषा या काव्य भाषा रही। और इसी के चलते हम मानते हैं कि जो प्राचीन भाषा रही या जो हमारी हिंदी का प्रारंभिक रूप रहा, वो हमें इन्हीं की बानियों में देखने को मिलता है।
उनकी यानी कि सिद्धों की रचनाओं का एक संग्रह है। पहले महामहिम हरप्रसाद शास्त्री ने बंगला अक्षरों में बौद्ध गान ओ दोहा के नाम से निकाला था। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये लाइन, इसको पूछा जाता है देखना कि सिद्धों की रचनाओं का पता सबसे पहले किसने लगाया, तो यहाँ पर आ जाएगा कि महामहिम हरप्रसाद शास्त्री ने जो बांग्ला अक्षरों में बौद्ध गान और दूहा के नाम से निकाला था। पीछे त्रिपिटक आचार्य राहुल सांकृत्यायन जी भोट देश में जाकर सिद्धों की और बहुत सारी रचनाएं ले आए। तो जो राहुल सांकृत्यायन रहे, इन्होंने भी सिद्ध और सिद्धों की जो रचनाएं हैं उनका पता लगाया है और चौरासी सिद्धों में से अठारह सिद्धों का वर्णन इन्होंने अपने ग्रंथ में किया है। वज्रयानियों की योगतंत्र साधनाओं में मद्य तथा स्त्रियों का विशेषतः डोमिनी, रजकी आदि का अबाध सेवन एक आवश्यक अंग माना जाता था। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि जो वज्रयानी योगतंत्र के जरिए क्या था, जो मद्य यानी कि जो मदिरा वगैरह, स्त्रियां जो खासकर डोमिनी और रजकी इत्यादि जो रही, इनका सेवन वो आवश्यक मानते थे। वज्रयान में आकर महासुखवाद का प्रवर्तन हुआ और प्रज्ञा और उपाय के योग से इस महासुख दशा की प्राप्ति मानी गई। इसे आनंद स्वरूप ईश्वरत्व ही समझिए। तो यहाँ पर शुक्ल सिंपल सी बात कह रहे हैं कि आनंद स्वरूप ईश्वरत्व का मतलब क्या है कि ईश्वर को हम किस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, आनंद के जरिए भी प्राप्त कर सकते हैं, महासुख के जरिए भी प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर महासुख से उसका क्या अभिप्राय है देखिए, प्रज्ञा और उपाय के योग उपाय के योग को इसने महासुख की दशा माना है। वज्रयान में निर्वाण के सुख का स्वरूप ही सहवास सुख के समान बताया गया है। शक्तियों सहित देवताओं के युगनद स्वरूप की भावना चली और उनकी नग्न मूर्तियां सहवास की अनेक अश्लील मुद्राओं में बनने लगी, जो कहीं-कहीं अब भी मिलती हैं। तो यहाँ पर सिंपल सी बात यह कह रहा है कि जो सिद्ध साहित्य रहा उसमें जो निर्वाण सुख है या ईश्वरीय सुख, ईश्वर की प्राप्ति के लिए जो निर्वाण की बात हम करते हैं, उस सुख का स्वरूप ही सहवास सुख के समान बताया गया है। तो इसलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि इन्होंने जो स्त्री सेवन है इसको इन्होंने आवश्यक समझा था एंड इसीलिए इनके साहित्य में भी हमें जो अश्लीलता वगैरह जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलती हैं। ऊंच नीच कई वर्ण की स्त्रियों को लेकर मद्यपान के साथ अनेक विभत्स विधान वज्रयानियों की साधनाओं के प्रधान अंग थे। सिद्धि प्राप्ति के लिए स्त्री का, जिसे शक्ति योगिनी या महामुद्रा कहते थे, योग या सेवन आवश्यक था। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, इन्होंने सीधा लिख दिया कि जिस तरीके से अगर हमें ऊंच नीच की ये क्या कह रहा है, सिंपल सी बात कह रहा है देखना कि स्त्रियों को लेकर जो मद्यपान है और उनके साथ जो विभत्स विधान है, ये वज्रवानियों की साधना में एक प्रधान चीज़ थी कि अगर ईश्वर प्राप्त करना है, अगर सिद्धि को प्राप्त करना है तो शक्ति योगिनी या महामुद्रा यानी कि जो स्त्री सेवन जो है वो आवश्यक ये मानते थे। इसमें कोई संदेह नहीं कि जिस समय मुसलमान भारत आए उस समय देश के पूर्वी भागों में बिहार, बंगाल और उड़ीसा में धर्म के नाम पर दुराचार फैला था, जो इन्होंने ऊपर सिद्ध साहित्य जो वज्रयानियों के जरिए इन्होंने रखा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पर कई बार यहाँ से यूजीसी नेट के लिए प्रश्न पूछा गया है देखना कि जो आपका महासुखवाद है, यहाँ इसका जो प्रवर्तन हुआ कहाँ पर आकर हुआ, तो वज्रयान में आकर इसका प्रवर्तन हुआ। महासुखवाद का मतलब क्या है, जहाँ पर प्रज्ञा और उपाय के योग से ये दशा को, इस दशा को हम प्राप्त करते हैं और इसे हम आनंद स्वरूप ईश्वरत्व भी समझते हैं कि जब हम ईश्वर को आनंद के जरिए प्राप्त करने की बात करते हैं और स्त्री सेवन की बात करते हैं कि जिस तरीके से हमारा जो एक सहज जीवन चल रहा है उसी तरीके से ये चलने की बात करते हैं और इसको ही हम क्या कहते हैं कि ये वामाचार जो अपने चरम पर फैल गया था इस जब मुसलमान भारत आए। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का एक महत्वपूर्ण जो कथन है इसमें। इसके बाद आगे क्या लिखते हैं देखिए, वज्रयान में महासु यानी कि महासुख कौन सी दशा बतलाई गई है, इसको और ज़्यादा स्पष्ट इन्होंने किया। देखिए इसमें ये क्या कह रहा है कि जिसमें साधक, साधक यानी कि जो आपका मनुष्य है वो शून्य में इस कर, इस प्रकार विलीन हो जाता है। शून्य का मतलब हुआ वो आपका जो परमात्मा है, जिस प्रकार नमक पानी में। तो यहाँ पर सिंपल सी बात ये क्या कह रहा है कि हम जो महासुख की दशा में क्या होता है कि जो एक साधक है वो शून्य में किस प्रकार मिल जाता है, जैसे नमक जो है वो पानी में चले जाता है तो वो एक प्रकार से मिल जाता है। इस दशा का प्रतीक खड़ा करने के लिए युगनद जो आपका स्त्री पुरुष का आलिंगनबद्ध जोड़ा है उसकी भावना इसने की है। और वहीं से ही हम देखते हैं कि उसने एक ऐसे प्रतीक को लिया जो कहीं ना कहीं अश्लील है, जो कहीं ना कहीं उसी चीज़ की बात कर रहा है कि स्त्री सेवन के जरिए ही हम वैसे करके जिस तरीके से हम एक स्त्री के लिए आकर्षित होते हैं वही आकर्षण जो है वो ईश्वर के लिए हमें पहुंचाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर वज्रयानी कहते हैं। सिद्ध कण्हपा कहते हैं कि जब तक अपनी गृहिणी का उपभोग न करेगा तब तक पंचवर्ण की स्त्रियों के साथ क्या विहार करेगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। यहाँ से और ज़्यादा स्पष्टीकरण होता है इनकी जो इस महासुख की दशा का। तो यहाँ पर यह सिंपल सा कह रहा है देखना कि गृहिणी का उपभोग किए बिना पंचवर्ण की स्त्रियों के साथ क्या ही विहार करेगा, तो वही अश्लीलता की ही बात यहाँ पर कर रहा है। कैसी ही शुद्ध, कैसा ही शुद्ध सात्विक धर्म हो, गुह्य और रहस्य के भेद के प्रवेश से वह किस प्रकार विकृत और पाखंडपूर्ण हो जाता है, वज्रयान इसका प्रमाण है। तो यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल स्पष्ट कह रहे हैं कि कोई भी कितना ही अच्छा धर्म क्यों ना हो, लेकिन जब गुह्य और रहस्य कि इस तरीके की जो बुरी चीज़ें हैं और उन्हीं के ज़रिए आप ईश्वर तक पहुंचने का प्रयास करेंगे तो वो निश्चित तौर पर विकृत हो जाएगा और पाखंडपूर्ण हो जाएगा। एंड वज्रयान इसका जीता जागता प्रमाण है और तब जाके वज्रयान शाखा से ही आपका जो नाथपंथी निकले हैं, जिन्होंने इस सोच को नकारा और उन्होंने अपनी जो इंद्रियों को वश में करने के लिए जो वैराग्य भाव है उसको अपनाने की बात की थी। तो इस तरीके से आप समझते हैं कि जो शैव रहे हैं उनमें कुछ मकार रहे, जो पंच मकार आते हैं। हालांकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इस ग्रंथ में उनका कुछ ज़्यादा जिक्र उन्होंने नहीं किया है, लेकिन पंचमकार यहीं से ही आपको याद रखने हैं कि मांस, मछली, मुद्रा, मैथुन, ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर याद रख लेने हैं कि ये इनकी मुख्य बुराइयां रही हैं। योगियों की इस हिंदू शाखा ने वज्रयानियों के अश्लील और विभत्स विधानों से अपने को अलग रखा। तो यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये कह रहे हैं कि जो भी योगी उस समय रहे उनमें से जो हिंदू शाखा के लोग थे उन्होंने वज्रयानियों के अश्लील और विभत्स विधानों से स्वयं को अलग रखा। यद्यपि शिव शक्ति की भावना के कारण कुछ श्रृंगारमयी वाणी भी नाथपंथ के किसी किसी ग्रंथ जैसे शक्ति संगम तंत्र में मिलती है। तो यहाँ पर इन्होंने नाथपंथ का थोड़ा सा जिक्र किया है। हालांकि कई बार ऐसा पूछा जाता है देखना कि जो आपके अपभ्रंश साहित्य के पूर्व पीठिका के तौर पर इन्होंने रखा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, है ना, ये भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि नाथ और दूसरे को जो है किसने रखा था सिद्ध साहित्य को। ठीक है, गोरखनाथ के समय का ठीक पता नहीं है। फिर यहाँ पर नाथपंथियों में अगर हम बात करते हैं देखना तो वो किसकी बात आती है, गोरखनाथ की ही बात आती है। ये महाराष्ट्र के संत ज्ञानदेव अपने को गोरख की शीर्ष परंपरा में मानते हैं। उन्होंने यह परंपरा इस क्रम में बताई है कि प्रारंभ में आदिनाथ हुए, फिर मत्स्येंद्रनाथ हुए, फिर गोरखनाथ, फिर ज्ञानीनाथ, फिर निवृत्तिनाथ और फिर ज्ञानेश्वर। तो ये है गोरखनाथ का समय। इन्होंने बताया कि एग्जैक्टली पता नहीं चलता, लेकिन एक जगह इन्होंने गोरखनाथ का जो समय बताया है देखना वो आपको याद रख लेना है कि ये तेरहवीं शती के आसपास इसका समय मानते हैं। नाथपंथ के इन जोगियों में जोगियों ने परंपरा साहित्य की भाषा या काव्य भाषा से, जिसका ढांचा नागर अपभ्रंश या ब्रज का था, अलग एक सधुक्कड़ी भाषा का सहारा लिया, जिसका ढांचा कुछ खड़ी बोली लिए हुए राजस्थानी था। तो यहाँ पर याद रख लेना है आपको कि जो आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उन्होंने नाथपंथियों की भाषा को क्या कहा, इन्होंने नाथपंथियों की भाषा को एक सधुक्कड़ी भाषा कहा और सधुक्कड़ी भाषा से इनका क्या अभिप्राय था, जो आपकी कैसी रही देखना, आपकी खड़ी बोली और राजस्थानी के मिश्रण से बनी। जबकि साहित्य की भाषा या काव्य भाषा से ये क्या कह रहे हैं, जिसका ढांचा नागर या अपभ्रंश का था, एक अलग सदुखड़ी का सहारा लिया। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर। तो ब्रज भाषा भी उस वक्त रही, लेकिन साथ ही साथ दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि इसमें सदुकड़ी का रूप भी देखने को मिला, जहां पर राजस्थानी और आपकी जो खड़ी बोली मिली। देशभाषा में लिखे गोरखपंथ की पुस्तकें गद्य और पद्य दोनों में हैं और विक्रमी संवत 1400 के आसपास की रचनाएं हैं। इनमें सांप्रदायिक शिक्षा है। तो यहां से एक बार फिर से प्रश्न पूछा जाता है कि सिद्धों और नाथों की जो रचनाएं रही हैं उनको सांप्रदायिक शिक्षा मात्र किसने कहा है? तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही कहा है। एंड साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि ये ब्रज भाषा काव्य की भी बात करते हैं और जिसका समय इन्होंने 1400 के आसपास माना है, इसको भी आप याद में रखिएगा। इतिहास में सिद्धों और योगियों का विवरण दिया गया है। उनकी रचनाओं की रचनाओं का जीवन की स्वाभाविक सारणियों, अनुभूतियों और दशाओं से कोई संबंध नहीं। वे सांप्रदायिक शिक्षा मात्र हैं, अतः शुद्ध साहित्य की कोटि में नहीं आ सकती। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर देखना कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं ये सिद्धों और जो योगी रहे हैं, आपके नाथपंथी रहे, मतलब इनकी जो इनका जो साहित्य है वो सांप्रदायिक शिक्षक शिक्षा मात्र है, इसलिए वो साहित्य की कोटि में नहीं आ सकता। ये शुक्ल जी मानते हैं, इन बातों को ध्यान रख लेना है। यहाँ पर सिंपल सी चीज़ आपको ये समझने की बात कर कोशिश करनी है कि जो आपके सिद्ध थे, सिद्धों ने जो आपका ये सिंपल सी बात आपको याद रख लेना है कि वामाचार अपने चरम पर रखा, उनके विरोध में आगे फिर नाथपंथी हुए और जिनमें गोरखनाथ महत्वपूर्ण रहे, ये चीज़ आपको याद रख लेनी है। हेमचंद्र आता है फिर इस प्रकरण में, जिनका जिक्र इन्होंने किया है देखना। हेमचंद्र के बारे में इन्होंने कुछ चीज़ें लिखी हैं कि अपने समय के सबसे प्रसिद्ध जैन आचार्य रहे और गुजरात के सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह, जिनका समय 1150 से लेकर के 1199, व उनके भतीजे कुमारपाल के यहाँ बड़ा मान था। तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि जो आपके हेमचंद्र रहे, ये राजा सिद्धराज जयसिंह और उनके भतीजे कुमारपाल के आश्रय में रहे हैं। इनका जो व्याकरण ग्रंथ था यह था सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन। ये सिद्धराज के समय ही इन्होंने बनाया, जिसमें संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश इन तीनों को समावेश किया गया है। और यहाँ पर कई बार प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि हेमचंद्र के व्याकरण के प्रथम भाग में किस भाषा को अपनाया गया, द्वितीय भाग में किस भाषा को अपनाया गया और तृतीय भाग में। तो पहले जो पहल जो भाग वो था संस्कृत वा, और जिसमें इन्होंने इसको काव्यानुशासन नाम दिया। प्राकृत में प्राकृत व्याकरण हो जाता है और अपभ्रंश में जो शब्दानुशासन आ जाता है, और ये सारी चीज़ें मिलके सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन हो जाएगा। इसके बाद अगली बात है देखिए कि व्याकरण के उदाहरणों के लिए हेमचंद्र भट्टी के समान एक द्वाश्रय काव्य की भी रचना करते हैं और जिसके अंतर्गत कुमारपाल चरित नामक एक प्राकृत काव्य भी रहता है और इस काव्य में भी अपभ्रंश के पद्य रखे गए हैं। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है यहाँ पर कि हेम व्याकरण के उदाहरणों के लिए हेमचंद्र ने भट्टी के समान एक क्या किया, द्वाश्रय काव्य की रचना की और जिसमें कुमारपाल चरित नामक एक प्राकृत काव्य भी रखा इन्होंने। और यहाँ पर कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि कुमारपाल चरित किसका ग्रंथ है, तो ये आपको याद रख लेना है कि ये हेमचंद्र का है। जबकि कुमारपाल प्रतिबोध देखिए नीचे यहाँ पर लिखा है सोमप्रभ सूरी के बारे में, जहाँ पर ये लिखते हैं कि ये एक जैन पंडित थे और इन्होंने कुमारपाल प्रतिबोध नामक एक गद्य और पद्यमय संस्कृत प्राकृत काव्य लिखा है। तो इसकी जो भाषा रही कुमारपाल प्रतिबोध की वो कौन सी रही, ये रही संस्कृत और प्राकृत काव्य की। जबकि ऊपर हेमचंद्र ने क्या रखा था, हेमचंद्र ने जो है काव्य में अपभ्रंश के पद्य रखे थे। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। इसके अलावा इस ग्रंथ में समय समय पर हेमचंद्र द्वारा कुमारपाल को उपदेश दिए जाने की कथाएं भी रही हैं, जो आपका कुमारपाल प्रतिबोध रहा, जो सोमप्रभ सूरी ने लिखा था। इस ग्रंथ में अधिकता प्राकृत की है, बीच बीच में संस्कृत श्लोक श्लोक और अपभ्रंश के दोहे भी आए हैं, लेकिन इसमें जो प्रधानता रही वो प्राकृत की मानी जाती है। अगला जो कथन है देखिए, अपभ्रंश के कुछ पद्य सोमप्रभ और सिद्धपाल कवि के बनाए हुए भी रखे गए हैं। तो नेक्स्ट आता है यहाँ पर जैनाचार्य मेरुतुंग के बारे में कुछ चीजें इन्होंने कही हैं। इन्होंने संवत तेरह सौ इकसठ में प्रबंध चिंतामणि नामक एक संस्कृत ग्रंथ लिखा। यह भोज प्रबंध के ढंग का ग्रंथ है। इसमें पुराने राजाओं के आख्यान संग्रहित हैं। और ये वाला प्रश्न यहाँ पर हिमाचल प्रदेश का जो एग्जाम हुआ है असिस्टेंट प्रोफेसर का, उसमें पूछा गया था कि ये वाला जो ग्रंथ है जो भोज प्रबंध के ढंग का कौन सा ग्रंथ है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना था कि जो आपका प्रबंध चिंतामणि है जिसके रचनाकार जैनाचार्य मेरुतुंग रहे हैं। इसमें इन्होंने कुछ दोहे राजा भोज के चाचा मुंज के लिए भी कहे हैं और साथ ही साथ राजा मुंज द्वारा तैलंग देश पर चढ़ाई करने और राजा तैलप द्वारा उसे बंदी बनाने व तैलप की बहन मृणालवती से प्रेम की कथा भी यहाँ पर मिलती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है जो नवीनता के साथ आप लोगों को याद रखना है कि इसमें किस राजा के साथ एक दूसरे के युद्ध का वर्णन है और साथ ही साथ ये किसकी प्रेम कथा है, तो इसको भी आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। मुंज के दोहे अपभ्रंश या पुरानी हिंदी के बहुत ही पुराने नमूने कहे जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल रहे हैं ये राजा मुंज से ही मानते हैं कुछ जो आपका ये आदिकाल वगैरह का जो समय रहा है। शारंगधर के संबंध में शुक्ल के विचार।
ये अच्छे कवि और सूत्रकार भी थे, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार ये पूछा जाता है कि किसे इसने अच्छा कवि और सूत्रकार भी माना था, तो ये थे शारंगधर। इसका आयुर्वेद ग्रंथ जो है वो प्रसिद्ध है। इसके अलावा शारंगधर पद्धति के नाम से एक सुभाषित ग्रंथ भी बनाया, जिसमें इन्होंने अपना परिचय दिया है। शारंगधर पद्धति में शाबर मंत्र और भाषा चित्रकाव्य दिए गए हैं। अपभ्रंश की रचनाओं की परंपरा यहीं समाप्त होती है। तो यहाँ पर आपको इतना याद रख लेना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपभ्रंश की रचनाओं की जो परंपरा है वो किस से समाप्त मानी है, तो आपको यहाँ पर याद रख लेना है शारंगधर पद्धति से। फिर उसके बाद आगे कुछ चीज़ें और कहते हैं कि प्रसिद्ध भाषा तत्विद तत्वविद सर जॉर्ज ग्रियर्सन जब विद्यापति के पदों का संग्रह कर रहे थे, उस समय उन्हें पता लगा था कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका नाम की प्रशस्ति संबंधी दो पुस्तकों पुस्तकें भी उनकी लिखी हैं। उस समय इनमें से किसी का पता नहीं चला। थोड़े दिन हुए महा महोपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री नेपाल गए थे। वहां राजकीय पुस्तकालय में कीर्तिलता की एक प्रति मिली, जिसकी नकल उन्हें उन्होंने ली। तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रख लेना है कि जो आपका कीर्तिलता रही उसको उन्होंने कहाँ से लाया था, जो हरप्रसाद शास्त्री रहे हैं नेपाल से। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये वाला प्रश्न। इसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको याद रख लेना है कीर्तिलता और कीर्ति पताका दोनों किस प्रकार के ग्रंथ हैं, ये प्रशस्ति परक ग्रंथ रहे हैं। तो यहाँ पर ज़्यादा जिक्र इन्होंने नहीं किया है, बाकी आप सब लोग जानते हैं देखना कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका जो है राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह की वीरता के लिए इन्होंने लिखे थे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण इनके बारे में जानकारियाँ हैं। इसके अलावा आपने याद रख लेना है कि विद्यापति के अपभ्रंश की विशेषता क्या रही, कि यह पूर्वी अपभ्रंश है। दूसरी विशेषता प्राय देश भाषा या कुछ अधिक लिए हुए है और जिसमें तत्सम संस्कृत शब्दों का वैसा बहिष्कार नहीं है। तात्पर्य यह है कि वह प्रकृति प्राकृत की रूढ़ियों से उतनी अधिक बंधी नहीं है। तो यहाँ पर जो विद्यापति है देखना इसकी भाषा को ये प्राकृत की रूढ़ियों से बंधा हुआ नहीं मानते। ज्यों-ज्यों काव्य भाषा देश भाषा की ओर अधिक प्रवृत्त होती गई, त्यों-त्यों तत्सम संस्कृत रखने में संकोच भी घटता गया। शारंगधर के पद्यों और कीर्तिलता में इसका प्रमाण मिलता है। तो ये इसकी कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जिनको आपको याद रख लेना है। लास्ट में ये क्या कह रहे हैं कि जैसे जैसे जो काव्य भाषा है वो देश भाषा की ओर अधिक प्रवृत्त हो गई, वैसे वैसे जो है तत्सम और संस्कृत रखने में संकोच भी जो है वो धीरे धीरे घटता गया और शारंगधर के पद्य में और कीर्तिलता में इसका प्रमाण जो है हमें देखने को मिलता है। तभी आप देखते हैं कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका की जो भाषा रही वो अवहट्ट भाषा थी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। I hope कि आपने इस जो महत्वपूर्ण यहाँ पर कथन या महत्वपूर्ण जो पंक्तियाँ आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इस प्रकरण में रही हैं उनको देखा होगा। अगर आपके पास हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ नहीं है तो एटलीस्ट आप इन चीज़ों को देख के भी अपना जो तैयारियां हैं उनको और अच्छे तरीके से कर सकते हैं और आप शुक्ल के कथनों को, जो महत्वपूर्ण कथन है, उनको संकलित करके अपने पास भी रख सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम बेहतर कंटेंट लाने के लिए हमेशा प्रतिबद्ध हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।